Hello everyone, welcome to the Wealth Miners. आज मैं आपको बताने वाला हूँ कि निफ्टी फाइनेंशियल सर्विस इंडेक्स में कौन कौन से स्टॉक्स हैं। साथ में वीडियो के एंड में आपको ये भी बताऊंगा आप किस तरह से इस फाइनेंशियल सर्विस के इंडेक्स में इन्वेस्ट कर सकते हैं। उससे पहले मैं आपको ये बता देता हूँ कि निफ्टी फाइनेंशियल सर्विस आखिर होता क्या है। तो हम यहाँ पे एक छोटा सा ओवरव्यू लेंगे कि निफ्टी फाइनेंशियल सर्विस इंडेक्स आखिर होता है क्या दोस्तों। तो निफ्टी फाइनेंशियल सर्विस इंडेक्स में दोस्तों फाइनेंस से रिलेटेड कंपनियां होती हैं। फाइनेंस से रिलेटेड कंपनी का मतलब ये हो गया जैसे कि बैंक्स हो, फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन हो गए, हाउसिंग फाइनेंस कंपनी हो गई, आपकी इंश्योरेंस कंपनी हो गई, क्रेडिट कार्ड की कंपनी हो गई, आपका एक्सचेंज हो गया। मतलब ऐसी कोई भी कंपनी जो कि फाइनेंस से रिलेटेड काम करती होगी वो निफ्टी फाइनेंशियल सर्विस इंडेक्स का पार्ट होगी। बट इस फाइनेंशियल सर्विस के इंडेक्स में टोटल ट्वेंटी कंपनीज हो सकती हैं जो कि टॉप ट्वेंटी कंपनीज होगी फाइनेंशियल सर्विस सेक्टर से। तो इस ट्वेंटी कंपनीज के नाम मैं आपको बताऊंगा। तो पहले हम ये जान लेते हैं जो बीस कंपनी है निफ्टी फाइनेंशियल सर्विस के इंडेक्स में ये कौन कौन से फाइनेंस के सब सेक्टर से आती है। यहाँ पे मैंने सब सेक्टर्स लिख लिए हैं और उनसे कितनी कंपनियां आती हैं ये भी मैंने लिख लिया है। तो यहाँ पे फाइनेंस और लोन, मतलब ऐसी कंपनियां जो फाइनेंस में काम करती है और वो लोन देती है, वैसी आठ कंपनियां हैं निफ्टी फाइनेंशियल सर्विस में। बैंक्स पाँच हैं, इंश्योरेंस कंपनी चार है, क्रेडिट कार्ड की कंपनी एक है और एक्सचेंज एक है और एसेट मैनेजमेंट कंपनी एक है। तो अब हम एक एक करके देखेंगे जो सब कैटेगरी वाइज कौन कौन सी कंपनी है जो निफ्टी फाइनेंशियल सर्विस का पार्ट है। तो सबसे पहले फाइनेंसिंग। फाइनेंसिंग का मतलब ये हो गया किसी चीज़ के लिए लोन देना, घर बनाने के लिए लोन देना, गाड़ी खरीदने के लिए लोन देना या किसी भी प्रकार का लोन देना, गोल्ड लोन हो गया, किसी प्रकार का लोन हो गया, वैसी कंपनी को हम फाइनेंसिंग में रखेंगे। तो सबसे पहली कंपनी है फाइनेंसिंग से Bajaj finance, Bajaj Finserv, Cholamandalam, H D F C, Muthoot finance, power finance corporation, R E C और श्रीराम ट्रांसपोर्ट कॉरपोरेशन। अगला जो सब सेक्टर है फाइनेंस के अंदर वो है बैंक। इससे पांच कंपनी आती है, Axis bank, H D F C, I C I C I bank, Kotak bank और स्टेट बैंक। अगला जो सब सेक्टर है फाइनेंस का वो है इंश्योरेंस। इंश्योरेंस के अंदर आती है H D F C life insurance, I C I C I Lombard, I C I C I Prudential और S B I life insurance. अगला जो सब सेक्टर है फाइनेंस का वो है asset management company. Asset management company मतलब ऐसी कंपनियां जो कि म्यूचुअल फंड हाउस चलाती हैं। इससे आता है H D F C asset management company मतलब H D F C A M C. अगला जो सब सेक्टर है वो है क्रेडिट कार्ड। क्रेडिट कार्ड से आता है S B I card and payment services. तो लास्ट सब सेक्टर है फाइनेंशियल सर्विस इंडेक्स का वो है एक्सचेंज। एक्सचेंज का मतलब ये हो गया जैसे कि एन एस ई हो गया, बी एस ई हो गया, जहाँ पे हम स्टॉक खरीदते बेचते हैं, उसी तरह से एक एक्सचेंज जिसमें इलेक्ट्रिसिटी का एक्सचेंज होता है उसका नाम है इंडियन एनर्जी एक्सचेंज। तो फाइनेंशियल सर्विस में एक्सचेंज भी आ जाते हैं। तो यहाँ तक हमने पूरे बीस कंपनी का नाम देख लिया सेक्टर वाइज जो कि निफ्टी फाइनेंशियल सर्विस इंडेक्स का पार्ट है। तो अब इन बीस स्टॉक्स में जो टॉप टेन स्टॉक्स है उनका नाम देख लेते हैं और उनका कितना वेटेज है निफ्टी फाइनेंशियल सर्विस में ये देख लेते हैं। जिस कंपनी का जितना ज़्यादा वेटेज होगा वो कंपनी उतनी बड़ी होगी और जिसका वेटेज कम होगा वो कंपनी उतनी छोटी होगी। तो यहाँ पे आप देखते जाइए इसका परसेंटेज कितना है निफ्टी फाइनेंशियल सर्विस के इंडेक्स में, और आपको मैं टॉप टेन स्टॉक्स बता देता हूँ। तो पहला है एच डी एफ सी, दूसरे नंबर पे आई सी आई सी आई बैंक, फिर है एच डी एफ सी, फिर है कोटक बैंक, फिर है एस बी आई।
इसके बाद जो अगले पांच स्टॉक्स हैं वो है बजाज फाइनेंस, फिर है एक्सिस बैंक, फिर है बजाज फिनसर्व, फिर है एसबीआई लाइफ इंश्योरेंस, फिर है एचडीएफसी लाइफ इंश्योरेंस। तो यहाँ तक हमने स्टॉक्स के नाम देख लिए और टॉप टेन स्टॉक्स के नाम देख लिए। अब हम ये देखते हैं कि निफ्टी फाइनेंशियल सर्विस का जो इंडेक्स है उसने किस प्रकार के रिटर्न दिए ओवर द ईयर. तो यहाँ पे मैंने रिटर्न लगा लिए हैं, एक साल में माइनस फोर परसेंट का रिटर्न है, तीन साल में सिक्सटी सेवन परसेंट का रिटर्न है, पाँच साल में थर्टी फाइव परसेंट का रिटर्न है और दस सालों में वन थर्टी थ्री परसेंट का रिटर्न है निफ्टी फाइनेंशियल सर्विस इंडेक्स का। जैसा कि वीडियो के स्टार्टिंग में मैंने आपको बताया था, मैं आपको बताऊंगा किस तरह से आप निफ्टी फाइनेंशियल सर्विस के इंडेक्स में इन्वेस्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं आपको बता दूं कि आप निफ्टी फाइनेंशियल सर्विस के इंडेक्स में अगर इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो फिलहाल आपके पास एक ही ऑप्शन है, वो है एक E T F, Mirae Asset Nifty financial service E T F। आप इसके थ्रू निफ्टी फाइनेंशियल सर्विस के इंडेक्स में इन्वेस्ट कर सकते हैं। ये ETF आपको कैसे मिलेगा? आप कोई भी ब्रोकर का ऐप यूज़ करते होंगे जैसे कि ज़ेरोधा या अपस्टॉक, वहाँ पे आपको सर्च करना है M A S S E T F, तो आपको ये जो ETF है वो मिल जाएगा और आप इस ETF को बाय करके निफ्टी फाइनेंशियल सर्विस के इंडेक्स में इन्वेस्ट कर सकते हैं। तो अगर आपको किसी और इंडेक्स में कौन-कौन से स्टॉक्स है ये जानना है या किसी और इंडेक्स के बारे में एनालिसिस देखना है, उसके चार्ट के बारे में जानना है, तो आपको वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप वहां जाके Nifty fifty, Nifty hundred, Nifty two hundred, Nifty five hundred, Nifty bank, IT, auto, metal सारे इंडेक्स के स्टॉक लिस्ट देख सकते हैं और उनके बारे में एक छोटा सा ओवरव्यू देख सकते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you very much for watching this video.